तो आपका अपने चैनल SKM study पर एक बार फिर स्वागत है। बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर है मेरे प्यारे बच्चों। यहाँ पर देखिए हम किसकी बात कर रहे हैं, भौतिक विज्ञान की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो भौतिक विज्ञान के उन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की बात कर रहे हैं जो कि आपके एग्जाम में एग्जैक्टली आने वाले हैं। तो आप सभी को हमारे साथ जुड़े रहने की जरूरत है, अच्छी तरीके से समझते रहने की जरूरत है। अगर ध्यान दीजिएगा मेरे बच्चों, अगर आप कक्षा बारह की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली और बहुत ही महत्वपूर्ण भी होने वाली है, ठीक है। यहाँ पर देखिए हम भौतिक विज्ञान की बात करेंगे, तीन सौ छियालीस जीबी, ठीक है। तो प्रारंभ के पंद्रह समय तीन घंटे पंद्रह मिनट आपको दिया जाएगा और पूर्णांक सत्तर नंबर का आपको, क्योंकि इसमें तीस नंबर आपके प्रैक्टिकल के मिलते हैं। कितना? तीस नंबर आपके किसके मिलते हैं? प्रैक्टिकल के मिलते हैं। किसके मिलते हैं? प्रैक्टिकल के मिलते हैं, ठीक है। ये आपके लिए हो जाएगा। तो ध्यान दीजिएगा, प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है, ठीक है। पहला क्या है, सभी प्रश्न अनिवार्य है, सभी प्रश्न आपके लिए अनिवार्य है। दूसरा, इस प्रश्न पत्र में पांच खंड हैं। कितना? पांच खंड हैं। खंड अ, खंड ब, खंड स, खंड द तथा खंड य, ठीक है। अब देखिए खंड अ बहुविकल्पी है। क्या है? जो खंड अ है मेरे प्यारे बच्चों, वह क्या है? बहुविकल्पी है तथा प्रत्येक प्रश्न एक अंक के हैं। जो खंड अ है क्या है? बहुविकल्पी है और प्रत्येक प्रश्न कितने अंक के हैं? एक अंक के हैं, ठीक है। खंड ब क्या है? अति लघुत्तरीय है तथा प्रत्येक प्रश्न एक अंक के हैं, ठीक है। खंड स लघुत्तरीय प्रकार के हैं, प्रत्येक प्रश्न दो अंक के हैं। खंड द लघुत्तरीय सेकंड प्रकार के हैं और प्रत्येक प्रश्न आपके तीन अंक के हैं। कितने अंक के हैं? तीन अंक के हैं, ठीक है। ये आपके लिए हो जाएगा टोटल क्या हो जाएगा? प्रोफार्मा। और देखिए ध्यान दीजिएगा यहाँ पर क्या है कि खंड य, खंड य क्या है? विस्तृत उत्तरीय प्रश्न है, प्रत्येक प्रश्न पांच अंक के हैं आपके। इस खंड के चारों प्रश्नों में आंतरिक विकल्प का चयन प्रदान किया गया है। कितना? चारों प्रश्न में क्या किया गया है? आंतरिक विकल्प का चयन प्रदान किया गया है। ऐसे प्रश्नों में आपको दिए गए चयन में से केवल एक प्रश्न ही करना है। प्रश्न के प्रयुक्त प्रतीकों के सामान्य अर्थ हैं। क्या है इसके सामान्य अर्थ हैं, ठीक है। अगला देखिए खंड अ की बात करेंगे तो खंड अ में देखिए अर्धचालक में संयोजकता बैंड एवं चालन बैंड के बीच ऊर्जा अंतराल लगभग होता है। तो जो हमारा अर्धचालक होता है इसमें जो होता है संयोजकता बैंड एवं चालन बैंड के बीच जो ऊर्जा का अंतराल होता है लगभग कितना होता है। तो चार ऑप्शन आपको इसमें मिल रहे हैं, जैसे five electron volt, one electron volt, पंद्रह इलेक्ट्रॉन वोल्ट या शून्य, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, चलिए आपको सभी लोग बताएंगे, ठीक है। उससे पहले हम आपको कॉपी के बारे में बता देते हैं। यहाँ पर देखिए इंटरमीडिएट परीक्षा उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, परीक्षार्थी उत्तर पुस्तिका किसी भाग में अपना नाम न लिखें। जो परीक्षार्थी हैं उत्तर पुस्तिका के किसी भी भाग में अपना नाम न लिखें। केंद्राध्यक्ष एवं कक्ष निरीक्षकों को अधिकार होगा कि वे परिषद की परीक्षा में सम्मिलित होने वाले परीक्षार्थियों की तलाशी ले सकते हैं, ठीक है। और परीक्षार्थी उत्तर पुस्तिका के पृष्ठ भाग पर निर्देशों को ध्यानपूर्वक पढ़ें तथा सावधानी के साथ पालन करें, ठीक है। और निम्नांकित क्रमांक एक से छह तक की पूर्ति परीक्षार्थी स्वयं करेंगे। इसमें जो आपको दिया होगा ना कि इसका जो क्रमांक है एक से छह तक की पूर्ति आप स्वयं करेंगे, ठीक है। और मेरे प्यारे बच्चों ध्यान दीजिएगा, ठीक है, यहाँ पे आप क्या भरना है, परीक्षार्थी का अनुक्रमांक अंकों में, परीक्षार्थी का अनुक्रमांक शब्दों में यहाँ पे आपको डालना है, ठीक है। फिजिक्स आपको यहाँ पर दिया जाएगा, फिजिक्स सब्जेक्ट है, ठीक है। विषय एवं प्रश्न पत्र की बात करें, किसकी बात करेंगे, विषय एवं प्रश्न पत्र की बात करेंगे। तो प्रश्न पत्र देखिए आपके लिए क्या है, यहाँ पर आपको दिया है प्रश्न पत्र पर अंकित संकेतांक की बात करेंगे तीन सौ छियालीस जीबी, कितना, तीन सौ छियालीस जीबी, ठीक है। परीक्षा का दिन क्या हो जाएगा यहाँ पर मेरे प्यारे बच्चों, परीक्षा का दिन आपके लिए क्या हो जाएगा, परीक्षा का दिन आपके लिए क्या हो जाएगा, परीक्षा का दिन आपको कल डाल देना है मंडे, ठीक है। मंडे नहीं आपका एक तारीख को होगा, एक सा पेपर एक तारीख को होगा। अब वो आपको दिन जो है आप देख लीजिए वहां पर। परीक्षा की तिथि एवं पाली आपको डाल देनी है, तिथि आपको एक तारीख डालनी है एक मार्च 2023, और यहाँ पर पाली आपको सेकंड डालनी है। केंद्र का नाम यहाँ पे आपको डाल देना है, ठीक है। अब देखिए हम आपको आगे आपको बताते हैं तीन सौ छियालीस जीबी, ठीक है। तो कक्ष निरीक्षक ये भरेंगे, ठीक है, ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। चलिए आगे आपको बताते हैं। अब देखिए क्वेश्चन में आपको गलतियां क्या नहीं करनी है उसकी बात हम यहाँ पर करेंगे और आपको एकदम बेहतरीन तरीके से समझाने वाले हैं, ठीक है। तो आपको बस हमारे साथ जुड़े रहने की जरूरत है, आपको एकदम समझना है तो, ठीक है। तो मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे आपको क्या डालना है, अगर देख सकते हैं तो आपको डालना है खंड क, क्या डालना है, खंड, यहाँ क्या डालना है आपको, खंड क डालना है, क्या डालना है, खंड क डालना है, ठीक है। और आपको डालना है प्रश्नोत्तर संख्या एक, क्या डालना है, प्रश्नोत्तर संख्या एक का क, ठीक है। इस तरीके से आप सभी प्रश्नों में लिखेंगे क्रम वाइज से। और आपको एक बहुत बड़ी गलती नहीं करना है, क्या मेरे प्यारे बच्चों, आपको गलती नहीं करना है कि आप इसके जो प्रश्न हैं, ठीक है, इसमें जो प्रश्न दिए हुए हैं इनके प्रश्नों को आप इसमें लिखिए। लिखने का मतलब आपका हो जाएगा आप समय दोबारा इसमें लगाएंगे लिखने के लिए, आपका समय, समय बर्बाद होगा, लेकिन नंबर इसका नहीं मिलता। आपको नंबर किसका मिलेगा, सिर्फ इतने का नंबर मिलेगा, ठीक है, इतने का नंबर मिलेगा, जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। सिर्फ आपको इतने के नंबर मिलेगा, ठीक है। तो आपको ये चीज ध्यान देना होगा, ठीक है, ये चीज ध्यान देना होगा आप वहां पर मेरे प्यारे बच्चों, आप वहां पर क्या नहीं करेंगे, आप वहां पर क्या नहीं करेंगे, आपको वहां पर प्रश्नों को नहीं लिखना है, ठीक है, ये चीज आपको ध्यान देना है, ठीक है ना मेरे प्यारे बच्चों। तो चलिए अब देखिए मॉडल पेपर के सारे प्रश्न आपको कॉपी में भी लिखे हुए हैं। कॉपी में हमने इसलिए लिखा है क्योंकि आपको समझाना हमें जरूरी है कि आप लोग बहुत ज्यादा गलतियां करते हैं, कौन सी गलतियां करते हैं, आप क्वेश्चंस को भी लिखकर आ जाते हैं, तो आपको ऐसी गलतियां नहीं करना है, ठीक है। चलिए अब देखिए आपको अच्छी तरीके से समझाते हैं, बताने का प्रयास करेंगे, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन क्या दे रखा है कि अर्धचालक में संयोजकता बैंड एवं चालन बैंड के बीच ऊर्जा अंतराल लगभग कितना होता है। जो हमारा अर्धचालक होता है मेरे प्यारे बच्चों, इसमें आपको अगर हम पूछे ऊर्जा बैंड और, ध्यान दीजिए किसमें, ऊर्जा बैंड और, अ, संयोजकता बैंड, ऊर्जा बैंड, अ, संयोजकता बैंड तथा एवं चालन बैंड के बीच ऊर्जा अंतराल लगभग होता है, तो कितना होता है, कितना होता है मेरे बच्चों, वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है, आपके लिए हो जाएगा। अगला देखिए, हाइड्रोजन परमाणु की दो उत्तरोत्तर कक्षाओं में, किसमें, हाइड्रोजन परमाणु की दो उत्तरोत्तर कक्षाओं में इलेक्ट्रॉनों के कोणीय संवेग में अंतर होता है, तो इसके जो कोणीय संवेग है इसमें अंतर क्या होता है, एच अपान टू पाई, क्या होता है, एच अपान टू पाई होता है, ठीक है। अगला देखिए, पांच हजार इलेक्ट्रॉन वोल्ट, कितना, पांच हजार इलेक्ट्रॉन वोल्ट ईवी ऊर्जा वाले इलेक्ट्रॉनों का दे ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य है, जो दे ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य है वह क्या है, ठीक है, ये आपके लिए हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए आंसर क्या हो जाएगा, point one seven three angstrom, कितना हो जाएगा, point one seven three angstrom, ठीक है। अगला देखिए, विद्युत चुंबकीय विकिरण स्पेक्ट्रम में, किसमें, विद्युत चुंबकीय विकिरण स्पेक्ट्रम में रेडियो आवृत्ति का परास है, जो रेडियो आवृत्ति का जो परास है वह कितना होता है, थ्री इंटू टेन की पावर सिक्स से थ्री इंटू टेन की पावर टेन सेकेंड, यहाँ पर क्या हो जाएगा, ठीक है मैं बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट सेंटीमीटर प्रति सेकंड, ठीक है, आपके लिए हो जाएगा, जो कि आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दो सौ ओम प्रतिरोध तथा एक हेनरी प्रेरकत्व के श्रेणी संयोजन पर प्रत्यावर्ती वोल्टता कितना है, V बराबर ten under root two sine दो सौ टी लगाई गई है, तो V तथा I के बीच कलांतर क्या होगा, V और I के बीच जो कलांतर होगा वह क्या होगा, तो चलिए हम आपको बताते हैं, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, जब एक प्रकाश किरण, जब एक प्रकाश किरण यहाँ कितना जाएगा, 45 डिग्री आपका हो जाएगा, आपको इसको लिख लेंगे, ठीक है। च की बात करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर क्या दे रखा है, जब एक प्रकाश किरण, ठीक है, क्या कर रहा है कि जब एक प्रकाश किरण वायु से कांच में जाती है, किसमें, वायु से कांच में जाती है, तो उसकी, तो उसका क्या होगा, तरंग दैर्ध्य कम हो जाती है, तरंग दैर्ध्य क्या हो जाती है, कम हो जाती है, ठीक है।
दो के का नंबर की बात करेंगे, ठीक है। स्थिर वैद्युतिकी का गॉस का नियम लिखिए। किसका? स्थिर वैद्युतिकी का गॉस का नियम लिखिए, ठीक है। तो किसी वैद्युत क्षेत्र में, किसमें? किसी वैद्युत क्षेत्र में स्थित बंद से निर्गत संपूर्ण वैद्युत फ्लक्स का मान क्या? किसी वैद्युत क्षेत्र में स्थित बंद, ठीक है, बंद पास से, यहाँ पे बंद पास होना चाहिए, ठीक है, यहाँ पर बंद पास से निर्गत संपूर्ण वैद्युत फ्लक्स का मान उस पृष्ठ द्वारा परिबद्ध कुल आवेश का वाई एप्सिलॉन नॉट गुना होता है, ठीक है, या वन वाई नहीं मेरे बच्चों, वन अपान यहाँ पर होगा, ठीक है। तो इस तरीके से लिखा हुआ ऐसा लग रहा है वाई है, तो वन अपान एप्सिलॉन नॉट गुना होता है, ठीक है। फाई ई बराबर क्या हो जाएगा, integration vector E dot vector D A बराबर one upon epsilon naught Q, जहां एप्सिलॉन नॉट क्या है, वायु या निर्वात की वैद्युतशीलता है, ठीक है, ये आपके लिए हो जाएगा। अगला देखिए क्या हो जाएगा, कम विभवांतर पर, किस पर? कम विभवांतर पर धात्विक चालक एवं टार्च के बल्ब के लिए, ठीक है, किस पर? कम विभवांतर पर धात्विक चालक एवं टार्च के बल्ब के लिए विभवांतर और धारा के बीच ग्राफ खींचिए। किसके किसके बीच? विभवांतर और धारा के बीच क्या खींचना है? ग्राफ खींचना है, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपको अच्छी तरीके से कर लेना है, ठीक है। चलिए अगला देखिए, यहाँ पर क्या हो जाएगा, जो कि आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना मेरे प्यारे बच्चों। तो वी विभवांतर से त्वरित, किससे? वी विभवांतर से त्वरित एक आवेशित कण के लिए, किसके लिए? एक आवेशित कण के लिए दे ब्रॉगली तरंगदैर्ध्य का सूत्र लिख लिए। क्या लिखना है? दे ब्रॉगली तरंगदैर्ध्य का सूत्र लिखना है आपको। लैम्डा बराबर क्या हो जाएगा, H upon under root two M E V. क्या हो जाएगा, H upon under root two M E V या बारह दशमलव दो सात बटे अंडर रूट वी एंगस्ट्रॉम, ठीक है, आपके लिए हो जाएगा। अगला देखिए, एक चालक पर two point four into ten की पावर माइनस एटीन कूलाम धनात्मक आवेश है। कितना? एक चालक पर two point four into ten की पावर माइनस एटीन कूलाम धनात्मक आवेश है। बताइए कि इस चालक पर कितने इलेक्ट्रॉनों की कमी या अधिकता है। इस चालक पर कितने इलेक्ट्रॉनों की कमी या अधिकता होगी। तो दिया क्या है यहाँ पर मेरे प्यारे बच्चों, दिया है आपको Q बराबर कितना दे रखा है, two point four into ten की पावर माइनस एटीन कूलाम। Q बराबर क्या होता है, एन ई होता है। C बराबर क्या होता है, one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम। E का मान होता है इलेक्ट्रॉन पर आवेश कितना होता है आपको one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम, ठीक है, इतना आपको अच्छी तरीके से मालूम है। उसके बाद ध्यान दीजिएगा यहाँ पर एन बराबर क्या हो जाएगा, Q अपान ई। तो Q का मान कितना दिया है, two point four into ten की पावर माइनस एटीन अपान ई का मान one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन। यहाँ क्या हो जाएगा, two point four upon one point six बराबर फिफ्टीन इलेक्ट्रॉनों की कमी, ठीक है, ये आपके लिए हो जाएगा। अगला देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट ये भी है, बहुत ही महत्वपूर्ण ये भी है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए उत्तल लेंस की फोकस दूरी, ध्यान दीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है।
तो उत्तल लेंस की फोकस दूरी 10 सेंटीमीटर है तथा अवतल लेंस की फोकस दूरी 50 सेंटीमीटर है। दोनों लेंस संपर्क में रखे हैं। इस संयोजन से 50 25 सेंटीमीटर दूरी पर वस्तु रखी है तो वस्तु से प्रतिबिंब की स्थिति आपको बताना। तो इस तरीके से आपको इसको सॉल्व कर लेना। ध्यान चलिए इसको आपको अच्छी तरीके से बता देते हैं हम। दिया क्या है, उत्तल लेंस की फोकस दूरी एफ वन बराबर 10 सेंटीमीटर आपको दे रखा है। दोनों लेंस संपर्क में रखे हैं, ठीक है। तो अवतल लेंस की फोकस दूरी एफ टू बराबर क्या हो जाएगा, माइनस पचास सेंटीमीटर। कितना, माइनस पचास सेंटीमीटर। संयुक्त लेंस की फोकस दूरी वन अपान एफ बराबर one upon F one plus one upon F two, ठीक है। तो वन अपान कैपिटल एफ बराबर क्या हो जाएगा, one upon ten plus one upon minus fifty बराबर क्या हो जाएगा, वन अपान एफ बराबर one upon ten minus one upon fifty बराबर क्या हो जाएगा, five minus one upon fifty बराबर क्या हो जाएगा, फोर अपान फिफ्टी। यहाँ से देखिए हमने एलसीएम कितना लिया था, पचास, ठीक है। ये हमने क्या लिया था, एलसीएम लिया था, ठीक है। तो यहाँ से अब क्या हो जाएगा, two upon twenty five centimetre, ठीक है, ये आपके लिए हो जाएगा। अगला देखिए, युग्म से वस्तु की दूरी यू बराबर माइनस ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर दिया है। कितना, आ, युग्म से आ, वस्तु की दूरी यू बराबर माइनस ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर दिया है, ठीक है। और लेंस के सूत्र वन अपान एफ बराबर क्या होता है, one upon V minus one upon U. तो वन अपान वी बराबर क्या हो जाएगा, one upon F plus one upon U, यानी कि वन अपान वी बराबर क्या हो जाएगा, two upon twenty five plus one upon minus twenty five, ठीक है। यहाँ से क्या हो जाएगा, वन अपान ट्वेंटी फाइव बराबर क्या हो जाएगा, वी बराबर ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। अतः वस्तु के प्रतिबिंब की स्थिति पच्चीस सेंटीमीटर है। कितना है, पच्चीस सेंटीमीटर है। दूसरी ओर दूर उल्टा, ठीक है। छह नंबर की बात करेंगे, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, कला संबंध स्रोत से आप क्या समझते हैं, किससे, कला संबद्ध स्रोत से आप क्या समझते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ऐसी दो स्रोतों को, ठीक है, ऐसी दो स्रोतों को जिनके बीच कलांतर सदैव नियत रहता है। क्या रहता है, ऐसी दो स्रोतों के बीच, ऐसी दो स्रोतों को जिनके बीच जो कलांतर है क्या रहता है, सदैव नियत रहता है, कला संबद्ध स्रोत कहते हैं। क्या कहते हैं, कला संबद्ध स्रोत कहते हैं। दो कला संबद्ध स्रोतों से हम अस्थायी व्यतिकरण प्राप्त कर सकते हैं। दो कला संबद्ध स्रोतों से हम क्या प्राप्त कर सकते हैं, अस्थायी व्यतिकरण प्राप्त कर सकते हैं। ऐसे स्रोत किसी युक्ति द्वारा एक ही स्रोत से प्राप्त किए जाते हैं। ऐसे जो स्रोत हैं आ, क्या किए जाते हैं, किसी युक्ति द्वारा एक ही स्रोत से प्राप्त किए जाते हैं, ठीक है। अगला देखिए क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। एक दुई उत्तल लेंस की वक्रता त्रिज्याएं क्रमशः 15 सेंटीमीटर तथा 30 सेंटीमीटर हैं।
One point five six five अपवर्तनांक वाले द्रव में डुबाने पर उसकी फोकस दूरी ज्ञात कीजिए। कांच का अपवर्तनांक 1.5 है, द्रव में लेंस की प्रकृति क्या है, ठीक है। आर वन बराबर कितना है पंद्रह सेंटीमीटर, are to बराबर minus thirty centimetre, N one बराबर one point five, N two बराबर one point six five, F one बराबर आपको निकालना है। तो वन अपान एफ बराबर क्या हो जाएगा, N one upon N two minus one, one upon R one minus one upon R two, तो यहाँ क्या हो जाएगा one point five upon one point six five minus one या one point one upon fifteen plus one upon thirty बराबर क्या हो जाएगा minus point one five upon one point six five two plus one upon thirty. यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों, वन अपान एफ बराबर minus fifteen upon one sixty five into three upon thirty बराबर one upon eleven into one upon ten, ठीक है। एफ वन बराबर क्या हो जाएगा माइनस एक सौ दस सेंटीमीटर, ठीक है। अगला क्या है, बोर के परमाणु मॉडल पर अग्रहित लिखिए। क्या लिख, बोर के परमाणु के बोर मॉडल पर अभिगृहित लिखिए, ठीक है। तो चलिए इसको अच्छी तरीके से समझाते हैं क्या है। परमाणु के बोहर मॉडल के अभिगृहित निम्नलिखित हैं, कौन कौन से। इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर केवल उन्हीं कक्षाओं में घूम सकते हैं जिनके लिए उनका कोणीय संवेग एच अपान टू पाई या पूर्ण गुणज में हो, अर्थात एक डब्ल्यू बराबर क्या हो जाएगा M R N V N बराबर N H upon two pi, ठीक है। अस्थायी कक्षाओं में घूमते समय इलेक्ट्रॉन ऊर्जा का उत्सर्जन नहीं करते, अतः परमाणु का अस्थायित्व बना सकते हैं, ठीक है। जब परमाणु को बाहर से ऊर्जा मिलती है तो उसका कोई इलेक्ट्रॉन उसे ग्रहण कर ऊंची कक्षा में चला जाता है, यह परमाणु की उत्तेजित अवस्था कहलाती है, ठीक है। ये इस तरीके से आपको कर देना है। उसके बाद देखिए अगला कैसा क्या है मेरे पास, जो अगला बहुत ही इंपॉर्टेंट ये भी है, क्या है कि विद्युत चुंबकीय तरंगे क्या होती हैं, इनके संचरण, संचरण, ठीक है, संचरण आरेख क्या संरचरण, ठीक है, बहुत संचरण आरेख होगा मेरे पास, यहाँ पर गलत लिखा है तो यहाँ पे आपको बनाना है संचरण, ठीक है। तो संचरण आरेख खींचकर विद्युत क्षेत्र एवं चुंबकीय क्षेत्र अवयव दिखाइए, ठीक है। तो चलिए हम आपको, आपको समझाते हैं कैसे होगा। तो ब्रिटिश वैज्ञानिक मैक्सवेल ने, किसने, ब्रिटिश वैज्ञानिक मैक्सवेल ने 1865 में केवल गणितीय सूत्रों के आधार पर, किसके आधार पर, गणितीय सूत्रों के आधार पर यह प्रमाणित किया कि जब कभी किसी वैद्युत परिपथ में, किसमें, जब किसी वैद्युत परिपथ में वैद्युत धारा बहुत उच्च आवृत्ति से बदलती है, ठीक है, तो उस परिपथ में ऊर्जा तरंगों के रूप में चारों ओर प्रसारित होने लगती है। क्या होना है, उस देखिए ऊर्जा तरंगों के रूप में चारों ओर प्रसारित होने लगती है। इस तरंगों को विद्युत चुंबकीय तरंग कहते हैं, ठीक है। तो कुल मिलाकर कहने का मतलब क्या है कि जब किसी वैद्युत परिपथ में कोई वैद्युत धारा प्रवाहित होती है तो आवृत्ति जब बदलती है, बहुत उच्च आवृत्ति जब बदलती है तो उस परिपथ में क्या होता है, ऊर्जा तरंगों के रूप में, जिसे आप देख रहे हैं तरंगों के रूप में क्या होती है, प्रसारित होने लगती है, ठीक है। इस तरंग को वैद्युत चुंबकीय तरंग कहते हैं, ठीक है, सिंपल सी बात है। अगला देखिए क्या है, जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एक टू एच ई की पावर फोर नाभिक को मुक्त प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन में विखंडित करने के लिए न्यूनतम कितनी ऊर्जा की आवश्यकता होगी, ठीक है। टू एच ई पावर फोर में दो प्रोटॉन तथा दो न्यूट्रॉन होते हैं। टू एच ई की पावर फोर बराबर two H two N H one plus two zero N one, M two बराबर two into one point zero zero seven eight two five plus two into one point zero zero eight six six five A M U, ठीक है। द्रव्यमान क्षति क्या हो जाएगी, डेल्टा एम बराबर M one minus M two, ठीक है, ये आपके लिए हो जाएगा, जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा। उसका देखिए, प्रिज्म के पदार्थ के अपवर्तनांक एन का सूत्र अल्पतम विचलन कोण तथा प्रिज्म कोण के पदों में निगमित कीजिए, ठीक है। तो बाह्य कोण प्रमेय से क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, लैम्डा बराबर I minus I I minus R plus I zero minus I one, ठीक है। लैम्डा बराबर I zero plus I one minus R minus R dash, lambda बराबर I minus I plus I dash, ये आपके लिए हो जाएगा। आपको इसको लिख लेना अच्छी तरीके से, सिंपल सी बात है, इसको भी आपको अच्छी तरीके से कर लेना, निगमन है, आपको देखकर भी कर सकते हैं, कोई इसमें बहुत बड़ी बात नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। एक पचास वाट और सौ वोल्ट, कितना, एक पचास वाट और सौ वोल्ट लैंप को 200 वोल्ट और 50 हर्ट्ज विद्युत मेन से जोड़ा गया है। लैंप को जलाने के लिए उसके श्रेणी क्रम में जुड़े आवश्यक संधारित्र की धारिता ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर दिया है P बराबर 50 वाट, V बराबर 100 वोल्ट, F बराबर 50 हर्ट्ज, तो V बराबर कितना हो जाएगा 200 वोल्ट, ठीक है। और बल्ब का प्रतिरोध R बराबर V square upon P बराबर hundred into hundred upon fifty बराबर दो सौ ओम, ठीक है, आपके लिए हो जाएगा। बल्ब में धारा I बराबर क्या हो जाएगी, P अपान V बराबर पचास बटे सौ बराबर क्या हो जाएगा पॉइंट फाइव एम्पियर। दूसरी दशा में परिपथ में धारा I equal to V upon Z, ठीक है, आपके लिए हो जाएगा। अगला देखिए क्या है, जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पर, और इसको भी आप अच्छी तरीके से सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। अगला देखिए, विभव मापी का सिद्धांत परिपथ के चित्र की सहायता से समझाइए। तो ये आपका विभव मापी है, अच्छी तरीके से आप समझे, बहुत क्वेश्चन हमने आपको बताया हुआ है, ठीक है। चलिए अगला देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये भी है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। रेल की दो पटरियां आपस में तथा जमीन में पृथक्कृत हैं। क्या है, रेल की दो पटरियां हैं जो कि आपस में तथा जमीन में क्या है, पृथक्कृत हैं। इन्हें एक मिली वोल्ट मीटर से जोड़ा गया है। जब इन पर ट्रेन 180 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से दौड़ती है तो मिली वोल्ट मीटर का पाठ्यांक क्या होगा। दिया गया है कि पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का ऊर्ध्वाधर अवयव पॉइंट टू इंटू टेन की पावर माइनस फोर वेबर प्रति मीटर स्क्वायर है तथा पटरियां परस्पर एक मीटर की दूरी पर है, ठीक है। तो दिया क्या है, वी बराबर 180 किलोमीटर प्रति घंटा, यहाँ से हो जाएगा एक सौ अस्सी इंटू पाँच बटे अठारह, इसको हम किसमें चेंज करेंगे, मीटर प्रति सेकंड में चेंज करेंगे, कितना हो जाएगा पचास मीटर प्रति सेकंड आपका हो जाएगा। बी बराबर कितना आ जाएगा पॉइंट टू इंटू टेन की पावर माइनस फोर वेबर प्रति मीटर स्क्वायर। आई बराबर क्या हो जाएगा एक मीटर। मिली वोल्ट मीटर का पाठ्यांक क्या हो जाएगा E equal to B B L, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, पचास into point two into ten की power minus four into one या टेन इंटू टेन की पावर माइनस फोर, ठीक है, या टेन की पावर माइनस थ्री वोल्ट प्रति मिली वोल्ट, ठीक है, ये आपके लिए हो जाएगा। चलिए अगला देखिए क्या है, जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए। प्रकाश वैद्युत प्रभाव से आप क्या क्या तात्पर्य, किससे प्रकाश वैद्युत प्रभाव से क्या तात्पर्य है, इस प्रभाव की आइंस्टीन द्वारा दी गई व्याख्या कीजिए, ठीक है। तो प्रकाश वैद्युत प्रभाव क्या होता है, धातुओं पर प्रकाश के आपतित होने से, किससे, धातुओं पर प्रकाश के आपतित होने से उनकी सतह से इलेक्ट्रॉनों को उत्सर्जन की घटना को प्रकाश वैद्युत प्रभाव कहते हैं, ठीक है। आइंस्टीन का जो समीकरण है क्या है, वैज्ञानिक आइंस्टीन ने प्रकाश वैद्युत प्रभाव की व्याख्या प्रकाश के क्वांटम सिद्धांत के मॉडल के आधार पर इस प्रकार दी है कि कोई फोटॉन धातु की प्लेट पर गिरता है तो, मान लीजिए कोई फोटॉन है जो धातु की प्लेट पर गिरता है तो वह अपनी समस्त ऊर्जा धातु के भीतर उपस्थित इलेक्ट्रॉनों में से किसी एक ही इलेक्ट्रॉन को स्थानांतरित कर देता है, ठीक है, ये आपके लिए हो जाएगा। अगला देखिए क्या है, एक प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में प्रेरकत्व यल, धारिता तथा ओमी प्रतिरोध आर श्रेणी में जुड़े हैं, तो परिपथ की प्रतिबाधा तथा व्यंजन प्राप्त कीजिए, ठीक है, व्यंजन प्राप्त कीजिए। तो परिपथ में यदि VC is is greater than VL हो तो परिणामी VC is minus VL होगा, ठीक है, तो ये आपके लिए हो जाएगा। इसको आपको अच्छी तरीके से सॉल्व कर लेना इस तरीके से, ठीक है ना मेरे प्यारे बच्चों, इस तरीके से आपको सॉल्व कर लेना, स्क्रीनशॉट कर लेना है, ठीक है। अगला देखिए, ये भी क्वेश्चन आपको अच्छी तरीके से दिख रहा होगा, स्क्रीनशॉट इसको भी आपको कर लेना है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको पूरा कर लेना है, जो कि very very most important question क्या है, एक बार हम आपको बता देते हैं। एक समांतर प्लेट संधारित्र की प्लेट का व्यास, किसकी, एक समांतर प्लेट संधारित्र की प्लेट का व्यास 6 सेंटीमीटर तथा उसमें परावैद्युत के रूप में वायु है। यदि इस संधारित्र की धारिता 200 सेंटीमीटर व्यास वाले गोले के समान हो तो इसकी प्लेटों के बीच की दूरी ज्ञात करना है आपको, ठीक है। आर इक्वल टू क्या हो जाएगा, सिक्स अपॉइंट टू बराबर तीन सेंटीमीटर, यानी कि थ्री इंटू टेन की power minus two metre. R बराबर दो सौ बटे दो यानी सौ सेंटीमीटर यानी एक मीटर। प्लेट का क्षेत्रफल ए बराबर pi R square, pi into three into ten की पावर माइनस टू का होल स्क्वायर, ठीक है, ये आपके लिए हो जाएगा। समांतर प्लेट की धारिता सी बराबर A epsilon naught upon D, तो आपको कर लेना अच्छी तरीके से, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी है। वृत्ताकार धारावाही कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का व्यंजक निर्मित कीजिए, तो इसका भी आपको क्या कर लेना है, स्क्रीनशॉट कर लेना है, ठीक है। इस तरीके से आपका आंसर होगा, ठीक है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है आपके लिए, यौगिक सूक्ष्मदर्शी का प्रतिबिंब बनाना स्वच्छ किरण आरेख द्वारा समझाइए, बनाकर समझाइए। तो ये आपके लिए है आंसर, आपको इसको अच्छी तरीके से कर लेना है स्क्रीनशॉट, ठीक है, आपको अच्छी तरीके से कर लेना है, ठीक है। चलिए अगला देखिए, अगला क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट ये भी है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। क्या है, हाइगेंस के द्वितीय तरंगिकाओं के सिद्धांत के आधार पर प्रकाश के अपवर्तन के नियम की व्याख्या कीजिए। ये आपको पूरा कर देना है, ठीक है, इसको भी आपको अच्छी तरीके से कर देना है। चलिए अगला देखिए क्या है, जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी है मेरे प्यारे बच्चों। एक समतल उत्तल लेंस का व्यास 6 सेंटीमीटर है। कितना? एक समतल उत्तल लेंस का जो व्यास है 6 सेंटीमीटर है तथा मोटाई 3 एम एम है। तो इस लेंस की फोकस दूरी ज्ञात कीजिए। क्या ज्ञात करना, इस लेंस की फोकस दूरी आपको निकालना है और लेंस के पदार्थ के प्रकाश की चाल, ठीक है, क्या करना है, लेंस के में पदार्थ के प्रकाश की चाल टू इंटू टेन की पावर एट मीटर प्रति सेकंड है, ठीक है, ये आपको करना है, ठीक है, जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। और यहां पर ध्यान दीजिएगा, सेकंड है लेंस की फोकस दूरी एफ के लिए सूत्र क्या होगा, ठीक है, ये भी आपको करना है, जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है मेरे प्यारे बच्चों आपके लिए, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जो कि आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसको भी अच्छी तरीके से आप लोग स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा, ठीक है, इसको भी आप लोग कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए अगला क्या है, एक समान वैद्युत क्षेत्र में, किसमें, एक समान वैद्युत क्षेत्र में स्थित वैद्युत द्विध्रुव पर, ठीक है, किस पर, स्थित वैद्युत द्विध्रुव पर, ठीक है, लगने वाले वैद्युत बलयुग्म के आघूर्ण के लिए व्यंजक प्राप्त कीजिए, इसकी सहायता से वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण की परिभाषा दीजिए, ठीक है। तो वैद्युत द्विध्रुव तथा वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण क्या हो जाएगा यहाँ पर, वह वैद्युत निकाय जिसमें दो बराबर परंतु विपरीत प्रकार के बिंदु आवेश एक दूसरे से बहुत ही कम दूरी पर रखे हों, वैद्युत द्विध्रुव कहलाता है। दोनों आवेशों में से किसी एक आवेश और दोनों आवेशों के बीच की दूरी के गुणनफल को द्विध्रुव का वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण कहते हैं। इसे प्रायः पी से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है, ये आपका हो जाएगा। एक समान वैद्युत क्षेत्र में रखे, किसमें, एक समान वैद्युत क्षेत्र में रखे वैद्युत द्विध्रुव पर बल युग्म कितना हो जाएगा, यदि किसी वैद्युत द्विध्रुव को एक समान वैद्युत क्षेत्र में रखा जाए तो उसके आवेशों पर समान और विपरीत बल माइनस क्यू तथा प्लस क्यू कार्य करने लगता है। यह बल युग्म द्विध्रुव को केंद्र की दिशा में रेखांकित करने का प्रयत्न करता है, इसे प्रत्यानयन बल कहते हैं, ठीक है, ये आपके लिए हो जाएगा। और इसको पूरा आपको डेरिवेशन कर लेना है, ठीक है, पूरा स्क्रीनशॉट इसको कर लेना है, जो कि आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसका बाद अगला क्वेश्चन देखिए मेरे प्यारे बच्चों क्या है कि संधि डायोड के लिए, किसके लिए, संधि डायोड के लिए अग्रदिशिक अभिनत एवं उत्क्रम अभिनत में क्या तात्पर्य है, यह पूर्ण तरंग दृष्टिकारी के रूप में कैसे प्रयुक्त होता है, परिपथ आरेख आपको बनाना। तो इस तरीके से आपको कर देना है, जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। तो अगर आपको क्वेश्चन पसंद आता है आप चैनल को लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब जरूर कर सकते हैं मेरे प्यारे बच्चों। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।